Hello everyone, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे transport across plasma membrane के बारे में। सबसे पहले देखिए कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या होता है। तो this is the outer layer of animal cells, है ना। कोई भी सेल, एनिमल सेल से उनके आउटर लेयर रहेगा प्लाज्मा मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन की स्ट्रक्चर के बारे में हम बात किए थे कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होता है ये फॉस्फोलिपिड बाइलेयर से बना हुआ है, यानी कि लिपिड के ऐसे इस तरीके से दो लेयर रहेगा। उसके साथ साथ कुछ प्रोटीन यानी कि पेरिफेरल प्रोटीन जो बाहर साइड्स में अटैच है और कुछ इस तरीके से आर पार को क्रॉस कर रहा है तो हम उसको इंट्रांजिक प्रोटीन कहेंगे, है ना। तो transport की मतलब क्या है, देखिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो आपको समझ में आ गया, यानी कि कोई भी सेल्स की आउटर लेयर हो गया। transport का मतलब है कि कोई भी मॉलिक्यूल्स को आपको एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से सेल के अंदर भेजना है या सेल से बाहर भेजना है, उसको हम transport कहेंगे। वाइस वर्सा, है ना, दोनों डायरेक्शंस में आ सकता है। क्यों? क्योंकि देखिए हम लोग जो खाना एनर्जी कंज्यूम मतलब कि खाना खाते हैं वहाँ से एनर्जी कैसे निकलेगा? फूड पार्टिकल जो है वो ब्लड से एब्जॉर्ब होने के बाद हर एक सेल्स को सप्लाई होता है। क्यों? क्योंकि आपको पता है सेल्स के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया होता है और माइटोकॉन्ड्रिया को हम power house of the cell बोलते हैं। क्यों? क्योंकि वो एटीपी बनाता है, ठीक है। तो इसलिए आपको सेल के अंदर सारे चीज़ों को भेजना है, सेल से जो एनर्जी बन रहा है दूसरे चीज़ों को transport करना है। तो इसलिए जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है वो डायनामिक नेचर होता है और हर कोई चीज़ों को हमको transport करवाना है, ठीक है। एंड तो specific nature of plasma membrane होता है कि ये सिलेक्टिवली परमेबल होता है। देखिए उनकी मतलब क्या है, वो सिलेक्ट करेगा कौन सी मॉलिक्यूल को पास करना है, कौन सी मॉलिक्यूल को ट्रांस पास नहीं करना है, ये उसको सेलेक्ट मतलब कि सिलेक्ट करेगा। तो अब हम देखेंगे स्पेसिफिकली जो स्मॉल छोटे साइज की जो मॉलिक्यूल्स होता है उसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन आसानी से पास कर लेगा। और प्लाज्मा मेम्ब्रेन की स्ट्रक्चर यदि आप बात करोगे, उनकी जो हेड होता है वो हाइड्रोफिलिक होता है, यानी कि वाटर के कॉन्टैक्ट में आ सकता है, है ना। लेकिन बात आई उनके हाइड्रोफोबिक टेल के बारे में, ये सारे चीज़ों को आसानी से अलाउ नहीं करेगा, ठीक है। अच्छा, तो स्मॉलर साइज की जो मॉलिक्यूल होते हैं वो तो इजीली पास कर जाएंगे एंड नॉन पोलर मॉलिक्यूल जो होते हैं वो भी इजीली पास कर जाएंगे। लेकिन बात आई जो चार्ज पोलर मॉलिक्यूल होते हैं वो कैसे transport करेंगे, ठीक है। अच्छा, जो मॉलिक्यूल आसानी से उनकी कंसंट्रेशन के अकॉर्डिंग पास हो रहा है उसके लिए कोई तो एनर्जी की जरूरत नहीं है, कोई दूसरी चीज़ें की जरूरत नहीं है। लेकिन जो एनर्जी मतलब कि जो पोलर चार्ज मॉलिक्यूल हो गए उसको transport करने के लिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन में कुछ प्रोटीन पाया जाता है, है ना। कुछ ऐसे होते हैं कि वो एटीपी यूज करके भी अंदर आते हैं, क्योंकि सेल के अंदर आना भी जरूरी है, सेल से बाहर निकलना भी जरूरी है, ठीक है। तो उसके आधार पर हम बात करेंगे जो transport होता है वो दो तरीके के होता है। कुछ में एनर्जी की कोई भी यूटिलाइजेशन नहीं होता है, उस टाइप के transport को हम पैसिव transport बोलेंगे, और जहां पर एनर्जी की यूटिलाइजेशन होता है हम उसको active transport बोलेंगे, ठीक है। अच्छा, transport प्रोटीन मेडिएटेड होता है। पहले हम डिस्कस करेंगे पैसिव transport के बारे में। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पर कोई भी एनर्जी की यूटिलाइजेशन नहीं हो रहा है, तो इसलिए हम उसको पैसिव transport बोलते हैं। ये भी दो तरीके के होता है। क्यों? क्योंकि जैसे हमने देखा कि कोई भी सब्सटेंसेस जो था ये अपनी हायर कंसंट्रेशन से, है ना, आपकी कंसंट्रेशन हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन को आ रहा है, सिंपल, है ना। तो जैसे कि आपने अगरबत्ती घर में जो हम लगाते हैं, है ना, तो उनके जो एक कोने में लगाओगे दूसरे कोने को फैल जाता है। क्यों? क्योंकि जहाँ पर हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर चला गया। पानी मान लीजिए आपसे, है ना, आपने कहीं गिर गया आपके हाथ में एक ग्लास, जहाँ पर ज़्यादा था वो आगे की ओर मूव कर गया। क्यों? क्योंकि कंसंट्रेशन क्या वो अपने आप हो रहा है, यहाँ पर कोई भी चीज़ें की जरूरत नहीं है। बस कौन सी चीज़ें की जरूरत है? कंसंट्रेशन की जरूरत है। जहां पर हायर रहेगा वो लोअर की ओर अपने आप मूव कर जाएगा, ठीक है। ये होता है सिंपल डिफ्यूजन। यहाँ पर आपको कोई भी एनर्जी की इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है। और कुछ जो होता है, जैसे हमने पोलर चार्ज मॉलिक्यूल की बात की है, यहाँ पर क्या होता है, वही जो पोलर चार्ज मॉलिक्यूल रहेंगे वो क्या करेंगे, अपने आप मूव तो नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन की जो टेल है ये हाइड्रोफोबिक होता है, तो उसको मूव करने के लिए कुछ प्रोटीन पाए जाते हैं। ये जो प्रोटीन होते हैं, है ना, उस वो दो तरीके के होते हैं, कुछ carrier protein होते हैं और कुछ चैनल प्रोटीन होते हैं, ठीक है। अच्छा, ये जो carrier protein और चैनल प्रोटीन रहते हैं, है ना, उसके थ्रू जो transport हो रहा है हम उसको बोलेंगे फैसिलिटेड transport, यानी कि वो अपने आप नहीं आ रहा था, हम उसको फैसिलिटी प्रोवाइड किया, यानी कि कुछ प्रोटीन देकर कि ताकि वो मूव कर सके, ठीक है। अच्छा, तो इसलिए हम उसको फैसिलिटेड कहते हैं। तो carrier protein and channel protein क्या होता है, देखिए आप पिक्चर में थोड़ा समझ लीजिए। कैरियर का मतलब क्या है और चैनल का मतलब क्या है। बेसिकली पहले चैनल के बारे में बात करेंगे। चैनल जो होता है ये क्या करेगा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन की लिपिड बाइलेयर रहा है, ये हाइड्रोफोबिक उनके टेल है। ये क्या करेगा, जैसे एक पाइप होता है ना, पाइप जैसे, है ना, एक ट्यूब जैसे हो जाएगा, उसके अंदर आपके क्या होगा ना, मॉलिक्यूल जो है उस साइड से, मतलब एक्स्ट्रा सेलुलर साइड से इंट्रासेलुलर, वाइस वर्सा भी हो सकता है। बस यहाँ पे आप जो देख रहे हो पाइप की इस वाला हिस्सा जो होता है वो हाइड्रोफोबिक होगा। क्यों? क्योंकि उसको डायरेक्ट कांटेक्ट हाइड्रो टेल के साथ होना है, लेकिन जो अंदर वाला साइड से, पाइप का जो अंदर वाला साइड से वो आपका हाइड्रोफिलिक होना चाहिए, ताकि वो जो चार्ज मॉलिक्यूल है वो पास हो सके। हो गया आपका चैनल प्रोटीन। उसके बाद हम देखेंगे carrier protein के बारे में। carrier protein की फैसिलिटेड स्ट्रक्चरली यदि देखोगे वहां पर वही हाइड्रोफोबिक रहेगा, अंदर वाला हाइड्रोफिलिक रहेगा, ये तो सही है। लेकिन होता क्या है, उनके transport करने की जो तरीका है थोड़ा अलग है। ये पहले क्या करेगा ना, पहले वही मॉलिक्यूल के साथ बाइंड होगा, खुद को बाइंड करेगा। बाइंड करने के बाद वो प्रोटीन क्या करेगा, अपने अंदर कुछ कन्फर्मेशनल चेंज लाएगा, यानी कि उनकी स्ट्रक्चर में कुछ चेंजेस लाएगा। देखिए पहले यहाँ पे बाइंड हुआ, फिर मतलब कि नीचे साइड क्लोज था, फिर उन्होंने बीच में आ गया, दोनों साइड फिर ओपन हो गया, फिर ऊपर साइड क्लोज हो गया, नेक्स्ट इस साइड क्या होगा, ओपन हो गया, फिर उन्होंने फिर वही रास्ता को चला जाएगा, है ना। इस तरीके से कन्फर्मेशनल चेंज लाता है। यहाँ पर आप एक चीज मार्क कीजिए, जो चैनल प्रोटीन के थ्रू जो transport होगा ऑब्वियसली ये क्या होगा, थोड़ा फास्टर रहेगा as compare to carrier protein. क्यों? carrier protein में कुछ कन्फर्मेशनल चेंज हो रहा है तो इसलिए थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है, ये थोड़ा स्लोअर होता है उनकी कंपेरिजन्स में। तो यहाँ पे हम बात करेंगे जो चैनल carrier protein, जो एग्जाम्पल हम मान के चलेंगे ग्लूट, है ना। ग्लूट जो होता है ग्लूकोज को transport करवाने के लिए हमारे सेल्स के अंदर ग्लूट ट्रांसपोर्टर पाया जाता है, जो एक carrier protein होता है।
और चैनल प्रोटीन के अंदर आपका आ जाता है, बेसिकली बात करेंगे चैनल प्रोटीन, ऐसा नहीं है कि वो डायरेक्टली हमेशा ओपन होके रहते हैं, उनको ओपन करने के लिए कुछ चीज़ों की ज़रूरत होता है। जैसे कि ये हमेशा तो ओपन नहीं रहता है, है ना। मान लीजिए क्लोज रहेगा तो मान लीजिए यहाँ पर कोई चार्ज की डिफरेंसेस हो गया, बाहर पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा है, अंदर नेगेटिव चार्ज ज़्यादा है, है ना, तो इस टाइम में ओपन हो जाएगा, वोल्टेज गेटेड चैनल कहेंगे। मान लीजिए कोई मैकेनिकल प्रेशर लग गया तो भी ओपन होगा। मान लीजिए कोई हार्मोन्स आ गया है ना, उसकी इन्फ्लुएंसेस में सेल के अंदर इंफॉर्मेशन भेजना है तभी ओपन होगा। और एक होता है लीकी, उनके नाम से पता लगता है कि ये हमेशा ओपन रहता है, ये एक ऐसा मतलब कि चैनल है जो कि हमेशा ओपन रहता है, है ना। अच्छा, तो ये हो गया आपका सिंपल डिफ्यूजन यानी कि पैसिव transport का simple diffusion and facilitated diffusion के बारे में। और एक चीज ध्यान दीजिए, रेट ऑफ transport की यदि बात करेंगे टाइम के अकॉर्डिंग, है ना, टाइम के अकॉर्डिंग नॉर्मल सिंपल डिफ्यूजन जो होता है वो क्या होगा, इंक्रीज होता रहेगा, है ना, यदि हायर कंसंट्रेशन से होगा। लेकिन फैसिलिटेड डिफ्यूजन जो होता है कुछ टाइम के बाद वो स्टेबल हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसको transport करने के लिए आपके पास क्या चाहिए, प्रोटीन चाहिए। यदि सारे प्रोटीन ब्लॉक हो चुका है यानी कि transport में बिजी है, यदि आप यहाँ पर जितने भी कंसंट्रेशन बढ़ाइए वो transport नहीं करेगा। एक बार उसको ये छोड़ने के बाद सेकंड टाइप यानी कि बैच वाइज होगा। मान लीजिए आपके पास दस मॉलिक्यूल है transport करवाने के लिए, है ना, लेकिन प्रोटीन है तीन, तो पहले तीन को transport करेगा, उसके बाद नेक्स्ट तीन, फिर उसके बाद नेक्स्ट तीन, है ना, इस तरीके से transport करेगा। ऐसा नहीं, ऐसा नहीं कि एट ए टाइम दस को दस transport हो जाएगा, लेकिन जो नॉर्मल सिंपल डिवीजन होता है एट ए टाइम वो आ जाएंगे, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट हम बात करेंगे आपका अभी पैसिव transport की नोट्स आप देख लीजिए, यहाँ पर आप नोट्स बना लीजिए, है ना। Passive transport along with the concentration gradient होता है, कोई भी एनर्जी का इस्तेमाल नहीं होगा। Transport substances carries net charge, है ना, जो भी transport हो रहा है यह नेट चार्ज कुछ उसके पास है तो फैसिलिटेड डिफ्यूजन के अंदर ये transport हो जाएगा, है ना। अब हम देखेंगे active transport के बारे में। active transport जहां पर क्या होता है, एनर्जी की इस्तेमाल होता है, हम उसको active transport कहेंगे, है ना। यूटिलाइजेशन ऑफ एनर्जी ये दो तरीके के होता है, प्राइमरी active transport और एक होता है सेकेंडरी active transport. बेसिकली जो उनकी जो फंक्शंस है दो हिस्सों में जो डिवाइड किया गया है, कौन सी बेसिस पे किया गया है, एनर्जी की इस्तेमाल कैसे हो रहा है, डायरेक्ट एटीपी यूज हो रहा है या इनडायरेक्टली एटीपी मतलब कि एनर्जी की यूज हो रहा है, तो उसके आधार पर उन्होंने उसको क्लासीफाई किया गया है। देखिए, अच्छा, तो बेसिकली active transport जो होता है आपका carrier protein के थ्रू होगा। अभी हमने बात किए थे carrier protein, है ना, जो क्या कर रहा है, कैरी कर रहा है अपने अंदर कन्फर्मेशनल चेंजेस लाने के लिए। तो carrier protein की एक दूसरा नाम होता है ट्रांसपोर्टर, याद रखिए दूसरा नाम होता है ट्रांसपोर्टर। ये जो ट्रांसपोर्टर होता है तीन तरीके के हैं। कुछ ट्रांसपोर्टर ऐसे होते हैं जो कि यूनिपोर्टर होते हैं, यानी कि सिर्फ मतलब कि एक्स्ट्रा सेलुलर से अंदर को लाएंगे या अंदर से बाहर को लाएंगे एक मॉलिक्यूल को। और एक होता है सिम्पोर्ट। सिम्पोर्ट का मतलब है कि सेम डायरेक्शन में transport करवाएंगे, बाहर से दो मॉलिक्यूल को अंदर लाएंगे या अंदर से दो मॉलिक्यूल को बाहर लेंगे, है ना। और एक होता है एंटीपोर्टर। एंटी का मतलब है कि अपोजिट, बाहर से एक अंदर लाएंगे, अंदर से एक बाहर लाएंगे, है ना, अपोजिट डायरेक्शंस में जो होता है हम उसको एंटीपोर्टर कहेंगे, ठीक है। अच्छा, तो मूवमेंट <clears throat> यहाँ पर हम देखेंगे active transport में एनर्जी की जरूरत क्यों लगा, क्योंकि यहाँ पर चीजें क्या हो रहा है, लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन के ऊपर जो है ना मॉलिक्यूल की मूव हो रहा है। तो बेसिकली जैसे ग्लूकोज वगैरह हो गया है ना, सेल के अंदर भी तो होता है। हम जब जैसे मान लीजिए आपने खाना अभी अभी खाया है, डाइजेशन होने के बाद ग्लूकोज बन गया, तो उसको इंटेस्टाइन से फिर ट्रांसपोर्ट करवाना है, है ना। अच्छा, सेल के अंदर भी रहता है, फिर भी आपको ट्रांसपोर्ट करवाना है, तो लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन की ओर हमको मूव करवाना है। तो यहाँ पे हम देखेंगे प्राइमरी active transport क्या होता है, जहां पर डायरेक्टली एटीपी यूज होगा हम उसको प्राइमरी active transport कहेंगे। यहाँ पर डायरेक्टली एटीपी यूज हो रहा है। ये भी कई तरीके के हैं और याद रखिए ये एक अपहिल ट्रांसपोर्ट होता है, जैसे हम कोई भी हिल स्टेशन या पहाड़ के ऊपर चढ़ते हैं इस तरीके से। डायरेक्ट प्राइमरी में आपका पी टाइप हो जाएगा, है ना, पी टाइप एक होता है एबीसी टाइप, एक होता है वी टाइप। पी टाइप का मतलब होता है कि फॉस्फोराइलेटेड टाइप। फॉस्फोराइलेटेड टाइप की मतलब समझिए, यहाँ पर जो होता है एनर्जी आपका यूटिलाइज होगा एटीपी। आपको पता है एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, ये जब ब्रेक होगा एडेनोसाइन डाइफॉस्फेट यानी कि दो फॉस्फेट हो जाएगा, है ना, उसके साथ साथ एक इनऑर्गेनिक फॉस्फेट रिलीज हो रहा है। जो इनऑर्गेनिक फॉस्फेट रिलीज हो रहा है वहां से जो एनर्जी निकल रहा है उसमें हम मॉलिक्यूल को ट्रांसपोर्ट करेंगे। समझ में आया ना, मतलब कि फॉस्फोराइलेटेड जो इनऑर्गेनिक फॉस्फेट होता है उसको हम यूज कर रहे हैं, तो इसलिए हम उसको पी टाइप एटीपी कहते हैं। और एक होता है एबीसी, मतलब कि आपका एटीपी बाइंडिंग कास्केट होता है, यहाँ पर डायरेक्टली एटीपी यूज होता है। वी टाइप में आपका वेसिकुलर ट्रांसपोर्ट होगा, है ना। वेसिकुलर ट्रांसपोर्ट में हम क्या कर रहे हैं, कोई वेसिकल्स फॉर्मेशंस कर रहे हैं, यानी कि चीज़ों को ट्रांसपोर्ट करवाने के लिए। जैसे आप देख सकते हो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन हो गया, यहाँ पर कोई लार्जर पार्टिकल आ गया, ये क्या करेगा उसके चारों तरफ ऐसे कवर कर लेगा, फिर कुछ टाइम के बाद ऐसे कंप्लीट कवर कर लेगा और उसके अंदर आपके ये वैक्यूल बन गया, प्लाज्मा मेम्ब्रेन की वैक्यूल बन गया और उसके अंदर आपका रह गया क्या, है ना, आ, जो लार्जर पार्टिकल। फिर कुछ फागोसाइटोसिस प्रोसेस जैसे होता है, फिर पिनोसाइटोसिस, ये तो आपका सॉलिड पार्टिकल हो गया। यदि वही चीज़ लिक्विड के लिए होता है हम उसको पिनोसाइटोसिस बोलेंगे। और कुछ होता है रिसेप्टर मेडिएटेड, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में कुछ रिसेप्टर होता है, है ना, वो उसको रिसीव कर लेंगे, फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या करेगा उसको ऐसे वैक्यूल बना लेगा, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट बात करेंगे सेकेंडरी active transport के बारे में। सेकेंडरी active transport में क्या होता है ना, आपकी जो एनर्जी की यूटिलाइजेशन जो होता है डायरेक्टली एटीपी यूज नहीं होगा, यहाँ पर carrier protein के थ्रू चीजें चल रहा है। होगा क्या ना, जो हमने बात किए थे uniport, symport, antiport, symport and antiport की जो कैटेगरी होता है उस वाला चीजें में होगा। सिम्पोर्ट में क्या हो रहा था, सेम डायरेक्शंस में एक चीज आ रहा था, एंटीपोर्ट में एक सेम डायरेक्शन से और एक अपोजिट डायरेक्शन में। यहाँ पर जब एक मॉलिक्यूल की ट्रांसपोर्ट हो रहा है उसमें जो एनर्जी निकल रहा है वो दूसरे के लिए यूटिलाइज हो जाएगा।
उनकी जो बेहतरीन एग्जाम्पल होता है ये आपका जो हमने घर में कोई भी है ना रिश्तेदार आने के बाद, अभी तो स्प्राइट वगैरह दे रहे हैं, पिछले टाइम पे क्या हो रहे थे, नींबू की है नींबू जो शुगर है सॉल्ट है उसको ऐड करके सलाइन वाटर दे रहे थे, तो अच्छा था। तो हम हमेशा क्यों करते हैं, जब शुगर के साथ हमेशा क्या है हम सॉल्ट डालते हैं, क्यों? क्योंकि जो सोडियम एंड ग्लूकोज की जो transport है वो इस तरीके से हो रहा है, ठीक है ना। क्या होगा, जब भी सोडियम transport होगा तब जो ग्लूकोज है वो अपने आप transport हो जाएगा। सोडियम transport होने के टाइम पे जो एनर्जी निकल रहा है तो ग्लूकोज को ये transport कर लेगा, ठीक है ना। Other molecule movement low to higher concentration, ये उनकी लो से हायर कंसंट्रेशन से मूव हो जाएगा, ठीक है ना। एक तो है ना हायर से लोअर के मूव हो रहा है, दूसरा अपोजिट डायरेक्शन में उससे एनर्जी को यूज करके transport हो जाएगा, ठीक है। तो ये था आपके transport के बारे में। I hope आपको इस transport अक्रॉस प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, आपके दोस्त के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you.